आज सुनिए शिवानी जी का नॉवेल चौदह फेरे का भाग तीन। दो दिन की लंबी यात्रा के बाद अहिल्या काठगोदाम पहुंची तो शरीर में स्वयं ही अनजानी फुर्ती सी आ गई। काठगोदाम से कर्नल की टैक्सी धीरे धीरे पहाड़ की घुमावदार चढ़ाई को चीरती चढ़ने लगी। कांच से आती ठंडी हवा के थपेड़ों से अहिल्या के बाल इधर उधर उड़ने लगे। कैसा विचित्र गिरि वैभव था, कैसी अपूर्व सुषमा। दूर दूर तक आकाश को घिरे बादलों के टुकड़े धीर मंथर गति से बहे जा रहे थे। कहीं पर धूमिल रिबन सी छोटी जलधारा दूर दूर तक जाकर वृक्षों के झुरमुट में खो गई थी। गर्म पानी के मोटर स्टेशन के पास जाकर उनकी टैक्सी रुकी और कई चीथड़ों में लिपटे गोरे सरल मुस्कुराते बालकों ने कर्नल की टैक्सी को घेर लिया। स्ट्रॉबेरी लीजिए साहब, वेरी चीप बास्केट हुजूर, ओनली वन रुपी, वेरी स्वीट। रसीली नारंगी नन्ही स्ट्रॉबेरी का एक दोना लेकर अहिल्या चूसने लगी। यहाँ का खाना प्रसिद्ध है बेटी, यहाँ स्ट्रॉबेरी नहीं पूड़ियाँ खाई जाती हैं। स्ट्रॉबेरी तो विदेशी टूरिस्टों के लिए है, हम पहाड़ियों के लिए नहीं। आओ तुम्हें यहाँ की प्रसिद्ध तिवाड़ी की दुकान पर ले चलें। पानी और कीचड़ से पैर बचाती अहिल्या साड़ी थोड़ा उठाकर उतरी। पास की एक पत्थर के गोमुख से छल छल कर शीतल जलधार को अंजुली में भरकर एक नई दुल्हन अपनी नई नथ को भिगोती पानी पी रही थी। एक क्लीनर वहीं पर अपनी बस को पानी से धोता उन फूहड़ यात्रियों को कोस रहा था जिन्होंने उल्टियां करके उसकी सुंदरी बस की काया क्षत विक्षत कर डाली थी। तिवाड़ी होटल में पहुंचकर वो इधर उधर देखने लगी कि किधर बैठे। प्रत्येक जर्जर मेज पर पूड़ियों के टुकड़े और पीले रायते की जूठन पड़ी थी। एक और कई यात्री कचर कचर कर खाते गरम पूड़ियों का तकाजा लगा रहे थे। दो तीन गंदे से छोकरे भाग भाग कर परिवेशन में लगे थे। अहिल्या को सहसा पापा पर झुंझलाहट हो आई। छी छी, ये भी भला कोई खाने की जगह थी? कलकत्ते के साउथ क्लब फरपो एंड ग्रैंड होटल की अभ्यस्त अहिल्या ने चट से नाक पर रुमाल रखकर वक्र दृष्टि से पापा की ओर देखा, पर कर्नल तब तक बड़े इत्मीनान से कोने की मेज पर पैर जमा चुका था। अहिल्या साड़ी समेट कर बड़ी अनिच्छा से बैठी ही थी कि एक स्वस्थ सुंदर गोरा सा लड़का अपनी कर्णचुंबी मुस्कान से उसकी समस्त झुंझलाहट क्षण भर में अपहरण कर स्वयं मेनू के रूप में उपस्थित हो गया। क्या लाऊं मेम साहब? पूड़ी है, दही, चटनी, रायता, आलू पालक सब कुछ तैयार है। दो थाल जल्दी लाओ लड़के और पूड़ियाँ गरम लाना, समझे? कर्नल ने सिगार की राख झाड़ कर कहा। बहुत अच्छा सरकार। लड़का फुर्ती से भागता बड़े अंदाज से दो हाथों में दोनों थाल सजाए मिनटों में लौट आया। खाने की सुगंध और पहाड़ी रायते की राई ने अहिल्या की परिमार्जित मेम साहबी रुचि को भी जीत लिया। ठीक ही तो कह रहे थे पापा, ऐसा स्वादिष्ट भोजन उसने बड़े बड़े दामी होटलों में भी नहीं खाया था। उस पर जो बिल आया उतना तो वो प्रायः अपने होटल के बेरा को ही टिप दिया करती थी।
खाना खाने के बाद जब उनकी टैक्सी अल्मोड़ा की ओर चली तो कर्नल ने सिगार सुलगाकर अहिल्या से अंग्रेजी में कहा, अहिल्या, मैं तुमसे पहले भी कह चुका हूँ कि तुम्हें अपनी इस पहाड़ यात्रा में कई बातों के लिए अपने को तैयार करना होगा। पहाड़ी होकर भी हमारा रहन सहन उठक बैठक एक भिन्न वर्ग से ही रही है। मैं कह नहीं सकता कि पहाड़ अब कितना बदल गया है, पर आमतौर पर लोगों की प्रकृति नहीं बदला करती। फिर खासकर तुम्हारी ताई जरा तेज मिजाज की हैं। मैं जानता हूँ कि तुम्हें किसी के शासन में रहने का अभ्यास नहीं है, पर मुझे पूरा विश्वास है कि तुम कठिन से कठिन परिस्थिति से भी जूझ लोगी। अगर तुम्हारा जी न लगा तो हम शादी से निपट कर ही वापस चल देंगे, ठीक है ना? पर अहिल्या तो पापा की बातें एक कान से सुनकर दूसरे से निकाल रही थी। रानी खेत की हरितिमा से गौरवपूर्ण गोल्फ कोर्स, छोटा सा बाजार और लाल लाल छत के तस्वीर से बंगले, सबको वो मुग्ध होकर आंखों ही आंखों में पी रही थी। कैसा बहुरूपिया कांचन श्रृंग था यह। कहीं के मोड़ उसे शिलोंग की धान खेती का स्मरण दिला रहे थे, कहीं पर गुवाहाटी की सी परिचित पर्वत श्रेणियां थीं और कहीं सुई सी पतली पगडंडियों पर कमर में काला लहंगा खोसे, सिर पर घास के गुरुतर बोझ से दबी कुमाऊं की गठे शरीर की लावण्यमयी घसियारने। ऐसी सुंदर गरियसी जन्मभूमि को छोड़कर वो आज तक बाहर रही, ये कैसी विडंबना थी। चुंगी के पास आकर टैक्सी खचाक से रुक गई। सामने अल्मोड़ा अपने पूरे वैभव के साथ चमक रहा था। अब हम बीस मिनट में ही पहुंच जाएंगे बेटी, बहुत थक गई हो क्या? अहिल्या के क्लांत चेहरे पर सरस मुस्कान झलक उठी। नहीं पापा, कितना सुंदर है ये पहाड़, मेरा तो जी कर रहा है अब लौट के कलकत्ता जाऊं ही नहीं। स्नेह से पुत्री को ओर देखकर कर्नल ने हंसकर कहा, पगली, अभी तो तू अल्मोड़ा पहुंची ही कहाँ है, वहां पहुंचकर अक्सर इरादे बदल जाते हैं। पुत्री को लेकर कर्नल जब अपनी चिर पुरातन देहरी पर खड़ा हुआ तो उसका गला भर आया। शाम के धुंधलके में चारों ओर से घिरे गिरि शिखर, ऊंचे झूमते वृक्षों के झुरमुट से झिलमिलाती रोशनियां देखकर उनकी पिछली जिंदगी का पर्दा सहसा उठ गया। अपने आने की सूचना वे समय पर नहीं भेज सके थे, इसी से उनके गृह के बुलंद फाटक पर कोई भी उनकी अभ्यर्थना के लिए नहीं खड़ा था। कुली सामान लेकर आंगन में पहुंचा ही था कि दद्दा ने देख लिया। हाथ का अखबार फेंक कर वे दौड़कर कर्नल से लिपट गए और वहीं से चिल्लाने लगे, अरे सुनती हो, अपना शिविया आ गया है। अरे बहू, शंख तो बजाओ। सोलह वर्ष बाद बचपन के साथी मिल रहे थे। दोनों की आंखें गीली हो आईं। हद कर दी तूने, एक तार तो कर दिया होता। मैंने तो आशा ही छोड़ दी थी। और ये तेरी लड़की है, वाह वाह, एकदम तेरा नक्शा है। पितृमुखी कन्या सुखी, बड़ी भाग्यवान बेटी होगी हमारी। चलो चलो भीतर चलें। अहिल्या ने झुककर ताऊ के पैर छुए और सहम कर उनके पीछे पीछे चल दी। ऊपर के बंद पहाड़ी झरोखों से कई जोड़ी आंखों की ताक झांक चल रही थी।
पहाड़ी गहन गुहा द्वारों से होकर वो भीतर जाते जाते कई बार सकरे द्वारों से टकराकर माथा सहलाकर बोली, ओह, कैसे छोटे छोटे दरवाजे हैं पापा। ये इसलिए बनाए गए हैं बेटी कि घर में आई हमारी अंग्रेजी पढ़ी लिखी बहू बेटियां भी सिर झुकाकर चलना सीख सकें। पुरुष कंठ स्वर सुनकर अहिल्या चौंकी। सांवली ताई विराट चपटे चौड़े मुंह पर व्यंग्यपूर्ण मुस्कान बिखेरती खड़ी थी। ओह, इन्हीं के कारण पापा उसे मार्ग भर लेक्चर पिलाते आए थे। झुककर अहिल्या ने उनके पैर छुए और एक ही दृष्टि में बिना किसी शस्त्र के ही सुभद्रा ने उसे चीर फाड़ कर रख दिया। सुभद्रा का किसी जंगी जहाज सा विराट वपु द्वार को प्रायः घेरे ही खड़ा था। गोल मटोल चेहरे पर बड़ी बड़ी आंखों में संसार के प्रत्येक प्राणी के लिए चुनौती भरी थी। तीन तीन एम ए पास बहुओं को वो लट्टू सा नचाती थी। पति और तीनों पुत्रों की अफसरी उसकी चौड़ी मुट्ठी में बंद थी। वही घर की हाई कमांड थी। क्यों लला, हमारी बंगाली देवरानी को नहीं लाए? फट से सुभद्रा ने पूछा और उसके प्रश्न का करारा चांटा पड़ते ही कर्नल पुत्री के सामने कटकर रह गया। दद्दा बेचारे जेब से किसी बिल को निकालकर देखने का उपक्रम करने लगे। हद है बोझू, जरा भी नहीं बदली तुम तो। खिसियानी हंसी हंसकर कर्नल ने मजाक में बात को टालने की चेष्टा की। किससे सुनाती हो दुनिया भर की उल जलूल बातें? सुनूंगी किससे लल्ला, घर की लक्ष्मी को तो तुम बहा आए। सुखी होता तो बेचारी आज इस खुशी के दिन सर मुंडाए संड मुसंड जोगियों के पीछे थोड़े ही भागती। आंचल आंखों पर रखकर सुभद्रा रोने का उपक्रम करने लगी। अहिल्या ने देखा आंखों के कोर सूखे ही थे। अकेले कंठ स्वर के नकली उतार चढ़ाव से ही रोने की भूमिका बांधी जा रही थी। जाओ जी भुवन की अम्मा, चाय वाय बना कर लाओ, बेचारा थका मांदा आया है और तुम रोना लेकर बैठ गई। बहुओं को बुलाकर इसके पैरों पर नारियल तो रखवा देती, बहुओं को आज ही तो देख रहा है। सुभद्रा ने आंखें पोंछकर वहीं से बिगुल बजा दिया। अपनी विराट देह को उठाने में उसे बड़ा कष्ट होता था। उस पर वो निरंतर आह ऊह ऐसे लगाती रहती जैसे संसार भर की आधि व्याधियां उसे ही घेर कर बैठी हों। ये अपने भुवन की बहू है, ज्योतिर्विद जी की लड़की है, एमए पास है। भुवन तो बिरला जूट मिल में लगा है, लल्ला आठ सौ पावे है। वह एक एक कर पुत्रों के क्रेडेंशियल्स देती बहुओं का परिचय कराती जा रही थी। ये लल्ला रघुआ की बहू है, इसने भी एमए किया है, बर्मा के मनमोहन जी की बेटी है। रघुआ तो डॉक्टर है, तुम्हें पता है, आजकल अमेरिका गया है। यह है तुम्हारी छोटी बहू सूर्या, तो हमारा आईएएस है, इसी से बहू भी डबल एमए ढूंढी। स्वर अहंकार से दीप्त हो उठा। बहू के डबल एमए में जो विशेष परिश्रम करना पड़ा था उसका पूरा आभास सुभद्रा ने डबल में पचासों ब का प्रयोग करके एक साथ स्पष्ट कर दिया। एक एक कर तीनों बहुएं नए ससुर के पैरों पर तीन नारियल रख गईं।
दुबली पतली सी बड़ी बहू रमा, सास के ही से गोलमोल शरीर की मंझली शांता और सबसे छोटी तुहिना, जो अहिल्या की ही समवयस्नी लग रही थी। बार बार उसके माथे से आंचल गिरा जा रहा था। लगता था उसे इस प्रकार छोटा सा घूंघट निकालने का अभ्यास नहीं है। सुभद्रा बहुओं का विधिवत परिचय देकर तटस्थ हो ही रही थी कि भुवन और सुरेश ने एक साथ आकर चाचा को प्रणाम किया। दोनों की सुदर्शन जोड़ी को सुभद्रा ने ऐसे गर्व से देखा जैसे कोई दक्ष मूर्तिकार अपनी कुशलता से गढ़ी हुई मूर्तियों को देखता है। इन दोनों को तो तुमने गायत्री मंत्र दिया था लल्ला, और फिर इनके ब्याह में कहाँ आए थे तुम? स्वर का उपालंब स्पष्ट कर सुभद्रा ने अहिल्या की ओर फिर एक बार तीखी दृष्टि डाली। अब तो ये भी ब्याह को तैयार हो गई। वैसे अपनी वसूली से छः महीने तो छोटी है, पर हमारी वसली को तो न जाने क्या हो गया है, मरी दिन पर दिन जमीन पर ही गड़ी जावे है। अरे वसुली कहाँ मर गई जाने? ऐसी शर्मीली है लल्ला, क्या बताऊं। ना जाने इस छोरी की सासरे में कैसे निभेगी। बसंती खिड़की से शानदार ठसकीले चाचा और उनकी भड़कीली पुत्री को देख चुकी थी, इसी से वो सहम कर पिछली कोठरी में ही दुबकी बैठी थी। माँ को वो जानती थी, एक बार हाँक लगाकर चुप बैठने वाली वो नहीं थी। उसके न जाने पर वो मार हाँकों के नाक में दम कर देगी। वो दबे पैरों से आकर चाचा के पैर छू सुभद्रा के पास ही बैठ गई। जा अहिल्या को अपने कमरे में ले जा, हाथ मुंह धुला देना, मैं चाय बना के भेजती हूँ। वो कांखती कराहती उठकर चौके की ओर चली और उसके पीछे पीछे तीनों बहुएं भी चल दीं। कर्नल को लेकर ताऊ मर्दाने दीवान खाने की ओर चले गए तो वो बसंती का बंसी सा मीठा स्वर सुनकर चौंकी। आप मेरे कमरे में चलेंगी क्या? अहिल्या उसके पीछे पीछे कई छोटे बड़े कमरों को पार कर एक विचित्र आकार के छोटे से कमरे में पहुंची। बाहर से छोटी सी दिखने वाली इस हवेली में कितने सारे कोष्ठ और प्रकोष्ठ थे। हर कमरे की छतें नीची और ढालू थीं, जिनसे कमरों में आश्चर्यजनक गर्मी थी। बैठिए ना, वसंती ने एक मुड़ा खींच दिया। अहिल्या प्रकाशहीन कमरे की अव्यवस्था देखकर गुमसुम खड़ी थी। तटस्थ होकर हंसने की चेष्टा कर बोली, आपको बड़ा कष्ट हुआ। हाय राम, कैसा कष्ट? कष्ट तो आपको होगा, कैसा कूड़ा करकट भरा है। क्षमा मांगने के से स्वर में बसंती ने कहा और एक एक कर जमीन पर फैली चीज़ों को बटोर कर एक ओर धरने लगी। एक और कई नई रंगी पीली धोतियां सूख रही थीं, उन पर लाल लाल बुंदकियां छापी गई थीं, जिनका गीला गुलेनार रंग छूट कर दरी पर भी लग गया था। दूसरी ओर एक लंबे कपड़े पर गोल गोल पूरियां सी बेल कर सुखा दी गई थीं और उन पर मक्खियों का जत्था विश्राम कर रहा था। कल असल में रंगवाली थी ना, इसी से कमरा इतना गंदा हो गया। बसंती ने कमरे की गंदगी की कैफियत सी दी। रंगवाली क्या कोई त्योहार होता है?
अहिल्या ने भोलेपन से पूछा और बसंती खिल्ल से हंस पड़ी। अहिल्या उसके लाल लाल अधरपुट से झांकते अनारदाने सी दंत पंक्ति को मुग्ध होकर देखती रही। कितनी भोली सी सूरत थी और कैसी मीठी दबी आवाज़ की हँसी थी। हाय राम, रंगवाली नहीं जानती? शादी से चार दिन पहले कहकर वो सहसा सकुचा कर चुप रह गई। एकाएक उसे स्मरण हो आया कि वो तीन दिन बाद होने वाले अपने ही विवाह की भूमिका बाँध रही थी। उसका एकाएक इस तरह सकुचा कर चुप रह जाना अहिल्या के लिए एक सर्वथा नवीन अनुभव था। उसकी कई सहेलियों के विवाह हो चुके थे। नहीदा अहमद जो विवाह के पहले ही दिन अहिल्या को साथ लेकर भावी पति की सूट ट्राई करने स्वयं गई थी। मनीषा दे, जिसने विवाह से एक सप्ताह पूर्व भाभी श्वसुर गृह में किसी विदेशी राजदूत के सम्मान में आयोजित भोज में भरतनाट्यम नृत्य प्रस्तुत किया था। भावी विवाह के नाम से ही ऐसी लज्जा की छुई बनकर लाल पड़ जाना वो आज ही देख रही थी। वो हंसकर कुछ पूछने को ही थी कि रेशमी साड़ी सर फर करती छोटी भाभी तुहिना चाय के दो गिलास लेकर आ गई। तुहिना प्रयाग विश्वविद्यालय का गोल्ड मेडल जीत चुकी थी। अपनी विद्या और सौंदर्य की धाक से आज तक वही घर की देवरानी जेठानियों में सबसे ऊँचा आसन ग्रहण करती आई थी। किंतु आज अहिल्या को देखकर वो भी मन ही मन लोहा मान गई। क्या हेयर स्टाइल था, एकदम ही फ्रेंच बफो। उस पर तीखी अहंकार दीप्त दृष्टि। कैसा आश्चर्य है, एक सुदर्शन पुरुष दूसरे सुदर्शन पुरुष को प्रशंसा का अर्घ दे सकता है, किंतु सुंदरी नारी कभी दूसरी नारी के सौंदर्य की महत्ता स्वीकार करने को तत्पर नहीं होती। पास आकर तुहिना ने मन ही मन अहिल्या के त्रुटि रहित सौंदर्य में मीन मेख निकाल लिए। रंग तो गोरा था, पर नाक कितनी छोटी थी। माथा भी कोई खास ऐसा चौड़ा नहीं था। एक दो बच्चों की माँ बनने पर पीछे का हिस्सा बहुत भारी ना हो गया तो तुहिना अपना नाम बदल देगी। अभी से तो शरीर के अनुपात में पिछला हिस्सा भारी लगता था। अलस गमना अहिल्या के सौंदर्य में वो किसी प्रकार का आकर्षण नहीं पा रही थी। बाल भी इतने लंबे नहीं हो सकते, अवश्य ही नायलॉन के बाल लगाए हैं। आप लोग चाय लीजिए, मैं नाश्ता ले आऊँ, कहकर वो नाश्ता लेने चली गई। जब तक नाश्ता लेकर लौटी तो बसंती काफ़ी हद तक कमरा साफ कर चुकी थी और हाथ पोंछकर बैठने ही जा रही थी। आइए ना बोजियो, आप भी बैठिए ना, उसने एक आसन खींचकर कहा। बैठूं कहाँ से जी, भंडार खुला पड़ा है, उधर बरेली वाली मामी जी भी आ गई हैं, उनका सामान लगवाना है। आप इसी कमरे में सो सकेंगी, नहीं तो अम्मा वाले कमरे में पलंग बिछवा दूँ। उसने अहिल्या से पूछा। हथौड़े की चोट की तरह उसका एक एक शब्द एक कठोर ठक ठक से निकलते जा रहे थे। नहीं नहीं, पलंग का क्या होगा, इतना काम आपको वैसे ही बढ़ा है, मैं इन्हीं के साथ सो रहूँगी, अहिल्या ने बड़ी विनम्र वाणी में कहा और तुहिना चली गई। एकाएक उसे पापा पर बड़ा गुस्सा आ गया। हद है, ऐसे कबूतर खाने में डालकर एक बार उसे देखने भी नहीं आए। ना ढंग का गुसलखाना, ना एकांत कमरा, उस पर ताई तो पूरा एटम बम थी। कैसे कस कस कर ताने मार रही थी।
और वो छोटी भाभी तुहिना कैसे एक्सेंट बोलने की चेष्टा कर रही थी, जैसे अभी कैम्ब्रिज से ही चली आ रही हूँ। बहुत घबरा रही हैं ना पहाड़ आकर, पर कल तक आपकी तबीयत बहल जाएगी। बहुत सारे मेहमान आए हैं ना, इसी से पूरा घर अपसेट हुआ पड़ा है। बसंती ने जैसे उसकी मन की उदासी भांप ली। नहीं तो अहिल्या ने अचकचाकर हंसने का उपक्रम किया। वाह, भला तबीयत क्यों घबराएगी? मैं तो अपनी ही जिद से पहाड़ आई हूँ, पर कितनी ठंड है यहाँ, हवा हड्डियों में घुसी जा रही है। अहिल्या ने शॉल को गुड़ी मुड़ी कर गर्दन लपेट ली। अभी एक कष्ट आपको और सहना होगा। बड़ी ही मीठी हंसी के बीच बसंती ने उसे सूचना दी। कैसा कष्ट? अभी बहुत सारी मोहल्ले की औरतें ढोलक मजीरा लेकर इसी कमरे में आ धमकेंगी। रोज यहीं गाना बजाना होता है। अम्मा के कमरे से मर्दों को भी आना जाना पड़ता है। वैसे भी आजकल सारे अत्याचार मेरे ही निरीह कमरे पर होते हैं। आपको ऐसी धींगा मस्ती का अभ्यास नहीं रहा होगा, इसी से बता रही हूँ। ये लीजिए, आ भी गई लगता है। सचमुच ही बहुत सारी लंबी, मोटी, नाटी, दुबली, कानी, भेड़ी, सुंदर और करदय औरतों का जत्थे का जत्था भीतर धसाया। सब पास पड़ोस की स्त्रियां, दूर के रिश्ते की चाची ताइयां, सब आज समय से कुछ पूर्व ही शकुन आंखर गाने धमक गई थीं। कुछ ने अहिल्या को आते देख लिया था, दूर से ठीक से दिखी नहीं थी, इसी से नज़दीक से देखने का चाव था। कुछ सुभद्रा के साहबी देवर और बंगाली देवरानी को देखने का लोभ संवरण नहीं कर पाई थीं। उनकी ऊंचे स्वर की पहाड़ी फुसफुसाहट में बंगाली देवरानी शब्द का बार बार उच्चारण सुनकर अहिल्या लज्जा से लाल पड़ गई। उसके जी में आ रहा था कि वो उन सब पहाड़िनों के मुंड एक दूसरे से भिड़ा दे। उनकी सुई सी तीखी नज़र अहिल्या को बेरहमी से इंजेक्शन देने लगी। कोई उसके बिना बाह के ब्लाउज की बखिया उधेड़ रही थी, कोई उसकी सर्वथा नवीन केश सज्जा को दूसरी को कोच कोच कर दिखा रही थी। धीरे धीरे ढोलक की धमाधम थपेड़ों के साथ वसंती के भावी वर के कुल गोत्र का परिचय देती वे सुहाग और घोड़ियां गाने लगी। कभी चंपे की कली सी बनने के लिए एकदम ही अयोग बनने के घोर श्यामवर्ण का उपहास उड़ाती और कभी समधी को गाय के गोठ में भड़ुआ बनाकर बांधने की कामना करती। एक से एक गालियां गाती। बड़ी देर तक गा बजाकर सब चली गई तो तुहिना खाने के लिए बुलाने आ गई। आप चौके में ही खाएंगी या यहीं ला दूँ? बीबी जी को तो यहीं खाना होगा, आपको वहाँ खाने में असुविधा हो तो यहीं ला दूँ। तुहिना ने ऐसे लहजे में कहा जैसे थाली लानी ही पड़ी तो ला देगी, पर उसे विशेष सुविधा नहीं होगी। नहीं, ऐसी भी क्या बात है, मैं वहीं चलती हूँ, कहकर अहिल्या उठ गई। चौके में कितनी अपरिचित महिलाओं के बीच बैठकर उससे खाया भी नहीं गया। किसी प्रकार उल्टे सीधे दो चार कौर निकलकर वो फिर बसंती के कमरे में आई।
तो वही छोटा सा कमरा उसे सगे आत्मीय सा लगा। कमरे की सारी फैली चीज़ें बटोर कर बसंती तरतीब से सजा चुकी थी। एक धुंधले पावर के बल्ब की नीली रोशनी से छोटा कमरा खिल सा गया था। पलंग पर साफ चादर और रजाई को खींच खांच कर उसकी सलवटों को यथासाध्य दूर कर बसंती खा पी कर उसी का इंतजार कर रही थी। मैं तो सोच रही हूँ कि आप मेरे पलंग पर सो जाइए, मैं अम्मा की पलंग पर सो जाऊंगी। आपको मेरे साथ सोने में बड़ी असुविधा होगी, मैं तो रात भर हाथ पैर मारती रहती हूँ। फिर वो अपनी मीठी सी हंसी हंसकर लजा गई। अरे मुझसे आप आप क्यों कहती हो? रही हाथ पैर मारने की बात, मैं तो पूरे बिस्तर में मछली की तरह तैरती हूँ। चलो आज रात कंपटीशन ही रहेगा। अहिल्या ने शॉल उतार कर तिपाई पर डाल दिया और साड़ी को उतार कर एक कोने में फेंक कर धम्म से पलंग पर चढ़ रजाई खींच ली। ओ बाप रे बाप, बला की सर्दी है। दांत किटकिटाकर उसने बड़ी आत्मीयता से बसंती के दोनों हाथ पकड़कर मुट्ठी में बंद कर लिए। कुछ ही घंटों में भूले बिसरे रक्त की डोर ने दोनों बहनों को बांध लिया था। साड़ी पहनकर तो मुझसे सोया नहीं जाता भाई, नाइटी पापा के सूटकेस में बंद है, तुम क्या इतनी लंबी साड़ी लपेट कर ही सोती हो? सोती तो बसंती पेटीकोट ब्लाउज में ही थी, पर अपनी कलकत्ते की बहन के लेस लगे बोस्की के पेटीकोट की महिमा के सामने अपने घर के सिले और निरंतर घर पर ही धुले पांडु जीर्ण पेटीकोट की पताका फहराने का दुस्साहस उसे नहीं हुआ। कैसी सुंदर सुगंध आ रही थी अहिल्या के शरीर से। क्या चंदन लगाकर नहाती होगी? उसे तो तीन दिन से आटे और हल्दी का उबटन लगा लगा कर अम्मा ने हुलिया ही बिगाड़ दिया था। बड़े संकोच से वो खाट की पाटी पर ही सिकुड़ सिकुड़ कर समाई जा रही थी कि बड़े स्नेह से अहिल्या उसे खींचकर पास ले आई। नज़दीक आओ भाई, मैं तो ठंड से मरी जा रही हूँ, स्वेटर भी सारे पापा के सूटकेस में रह गए। ठंड लग रही है क्या बहुत? रुको मैं ले आती हूँ। पर हाय राम, मेरे भी तो सब कपड़े छोटी भाभी के कमरे में धरे रह गए। लो ये बिल्कुल नया है, पहनोगी? उसने पास ही पड़े एक मर्दाने स्वेटर को उठा लिया। अहिल्या को हिचकिचाते देखकर उसने कहा, बिल्कुल नया है अहिल्या, आज ही तो मैंने पट्टियां बिनकर ख़त्म किया था। ओह, क्या अपने मियाँ जी के लिए तो नहीं बिना तुमने? नहीं जी, बसंती ने फिर लाजभीनी हंसी से अहिल्या को बांध लिया। ये तो राजू दा का है, दिन भर मेरे पीछे पड़े थे कि जल्दी ख़त्म कर, किसी दावत में जाना है, और जब तक ख़त्म किया तब तक आप चल दिए। पहन लो अहिल्या, डबल निटिंग का है, खूब गर्म है। एक प्रकार से जोर जबरदस्ती से ही बसंती ने स्वेटर उसे पहना दिया। किसी के वृषभ स्कंधों के लिए बिना गया वो स्वेटर उस पर काक भगोड़े के ढीले अल्लम खल्लम कोट की तरह झूल उठा और उस विचित्र परिधान को देखकर दोनों ही ठठाकर हंस पड़ी। पर स्वेटर सचमुच ही खूब गर्म था। सिर तक रजाई खींचकर अहिल्या बसंती से बातें करती रात के बारह बजे तक उसके विषय में बहुत कुछ जान चुकी थी। बड़ी भाभी रमा घर की सबसे शांत बहू थी।
मझली शांता भाभी का मायका काशीपुर में था। उसके पिता बर्मा में रूबी का व्यापार करते थे। जब वे नई नई ब्याह कर आई तो उन्हें ठीक से पहाड़ी बोलनी भी नहीं आती थी। और सबसे छोटी भाभी तुहिना तो अम्मा से भी अंग्रेजी बोलने लगी थी। बसंती का दूल्हा लखनऊ में हाउस सर्जन था। दूल्हे की माँ ने बसंती को किसी शादी में देखकर पसंद किया था। बाद में उसकी फ़ोटो भी मंगवाई गई थी। इसके बाद दस ही दिन में उसकी चट मंगनी पट ब्याह हो गया था। बड़ी देर तक बसंती बोलती गई और एकाएक अहिल्या का हुंकारा बंद हो गया। बात सुनते सुनते वो न जाने कब बेसुध होकर नींद में डूब गई थी। सुबह जब अहिल्या की आंख खुली तो कहीं गिरजे के मीठे मीठे घंटे बज रहे थे। बसंती उठकर न जाने कहाँ चली गई थी। अहिल्या ने भी उठने की चेष्टा की और खिड़की से झांक कर देखा, उजाला अभी ठीक से हुआ ही नहीं था। सड़क के गले की टनटन मीठी मीठी घंटियां बजाता एक तिब्बती लामा भेड़ों को हकाए लिए जा रहा था। पास के नलों में कुछ ईसाई ने कनस्टरों में पानी भर रही थी और दूर कहीं मुर्गा बांग दे रहा था। अहिल्या फिर लेट गई। भेड़ों की घंटियों की छुनछुन और गिरजे के मीठे घंटों के संगीत ने उसे लोरियां सी देकर फिर सुला दिया। पास लेटी बसंती के उठ जाने से उसे फिर ठंड लगने लगी थी। खिड़की खुली थी पर मारे ठंड के रजाई से हाथ निकालकर उसे बंद करने का साहस भी अहिल्या को नहीं हो पाया। रजाई को सिर तक खींचकर वो निश्चिंत होकर सो गई। आंख लगी ही थी कि किसी ने उसे पकड़कर ऐसे झकझोर दिया जैसे कोई फलों से लदे पेड़ को फल गिराने के लिए हिला रहा हो। अरे ओ वसूली, शादी क्या ठहरी की साली घोड़ा बेचकर सोती है? अच्छा और जनाब मेरा स्वेटर पहनकर बड़ी बेशर्मी से आठ बजे तक खराटे ले रही है, रुक जा, कहकर झकझोरने वाला वो अपरिचित व्यक्ति अहिल्या के चेहरे पर नजर पड़ते ही स्वयं रुक गया और पलक मारते ही एक छलांग लगाकर इससे पहले कि अहिल्या उसे ठीक से देख पाती गायब हो गया। ये सब कुछ ही मिनटों में हो गया और अहिल्या बुत सी बनी ही रह गई। गहरी नींद से झकझोर कर उठाया गया व्यक्ति जिस अस्पष्ट यथार्थ के धुंधलके में आंखें खोलता है उसे कुछ देर तक वो ग्रहण नहीं कर पाता। बेचारी एक तो ऐसी बेरहमी से कभी झकझोरी नहीं गई थी, अभी तक कंधे दुख रहे थे। जब थोड़ी देर में उसकी समझ में आया कि वो जिस स्वेटर का अनाधिकार उपयोग कर सोई थी उसी का स्वामी उसे झकझोर गया था, तो उसके सारे चेहरे पर रक्त चढ़ गया। क्या सोचता होगा वो, न जान न पहचान और एकदम नया स्वेटर चढ़ाकर वो सो रही थी। उस पर गुलाबी कैम्ब्रिक का बिना बाहों के ब्लाउज के गले के बटन खोलकर ही वो सो रही थी। छी, किसी अपरिचित पुरुष के सामने उसका कैसा विचित्र हुलिया दिख गया था। स्वेटर उतार कर उसने बड़े यत्न से तहा कर सिरहाने की मेज पर रख दिया और अटैची में पड़े ड्रेसिंग गाउन को डालकर बसंती की प्रतीक्षा में बैठ गई। आते ही उसे बतलाएगी कि उसकी जिद के कारण आज उसकी खूब गत बन गई। बार बार वो सोचकर कटी जा रही थी। एक बार फिर बटन खोलकर वो उसी पोज में बैठ गई। हाथ का आईना लेकर उसने अपने उस अध उघड़े शरीर को देखने की चेष्टा की और दोनों गाल बीर बहुटी हो गए।
उस व्यक्ति को तो वो नहीं देख पाई थी, किंतु उसने सचमुच ही उसे अच्छी तरह देख लिया था। बसंती समझकर झकझोरने के बाद उसकी दृष्टि जब चेहरे पर पड़ी तो बसंती के स्थान पर विदेशी चलचित्र की सी एक द्युतिमान तारिका को देखकर वो अचकचा कर रह गया था। कर्नल के आने के बहुत पहले ही वो अपने एक मित्र के यहाँ दावत पर चला गया था और जब लौटा तो ग्यारह बज चुके थे। चुपचाप दीवान खाने में मेहमानों की खाटों के बीच अपनी खटिया ढूंढ कर सो गया था। सुबह उठा तो उसे बड़ी ठंड लगी। बसली ने स्वेटर बुनकर देने का कल ही वायदा किया था, क्यों ना जाकर अभी तिक तिक लगा दे, फिर तो उसे औरतों की भीड़ में से ढूंढना मुश्किल होगा। राजेंद्र की अपनी कोई बहन नहीं थी, इसी से बसंती पर उसका विशेष स्नेह था। प्रायः ही उसकी चोटी खींचकर धौल धप्पे लगाते लगाते राजू की ऐसी आदत पड़ गई थी कि बिना उसे छेड़े छाड़े बात ही नहीं कर पाता था। आज भी उसी स्नेह के अधिकार से वो हवा की तरह उससे लड़ने पहुंच गया था, पर वहाँ कोई और भी हो सकती है, ये बात उसके ध्यान में ही नहीं आई। बसंती गुसल खाने से लौटी तो अहिल्या कुर्सी पर बैठी थी। अरे तुमने तो बिस्तर भी लगा दिया, नींद आई अहिल्या? कहीं नींद में मैंने पूरी रजाई तो नहीं छीन ली? एकाएक रजाई छीनने वाले उस व्यक्ति का स्मरण करते ही अहिल्या फिर लाल पड़ गई। पर कैसा आश्चर्य था कि वो अपनी दुर्दशा का उल्लेख नहीं कर सकी। नहीं तो मैं खूब सोई, तुम कहाँ चली गई थी? गुसलखाने गई थी, चलो तुम्हें भी ले चलूं, थोड़ी देर में तो वहाँ क्यों लग जाएगा। ब्रश पेस्ट लेकर अहिल्या उसके पीछे पीछे चली तो बरामदे में खड़ी ताई ने देख लिया। ओरे बाप, तू तो ये आर्थर पंत की मेम का सा गौन पहने है री। मुख में आंचल धरकर वो हंसती हंसती बोली, तो क्या हो गया अम्मा, छोटी भाभी भी तो ड्रेसिंग गाउन पहनती हैं। बसंती ने अहिल्या पर अपना कवच रखकर कहा। आधुनिका छोटी भाभी का प्रत्येक दोष सुभद्रा की आंखों में सामान्य ही रहता। उसके पिता बहुत बड़े अफसर थे और पिता की महिमा में पद की ओट लेकर वो कुमाऊं की प्रत्येक परंपरा को जब चाहे पैरों तले कुचल सकती थी। अपने कमरे में वो स्टोव रखकर अंडा फेंटकर ऑमलेट बनाकर खाती थी। सुभद्रा जानबूझकर भी मक्खी निगल लेती। प्रायः ही वो सिर उघाड़े पति के साथ घूमने भी निकल जाती और जब उसकी बड़ी जेठानी चौके में बैठकर अतिथियों के चीटी दल के लिए पचास पचास गिलास चाय बनाकर भेजती, वो अपने कमरे में बैठी अंग्रेजी किताबों से स्वेटर बुनती। मायके से वो प्रचुर मात्रा में दहेज लाई थी, इसी से सास उसकी नादिरशाही को खुशी खुशी झेल लेती थी। बड़ी बहू रमा वास्तव में रमा थी। उसके पिता के मध्यवर्गीय परिवार ने उसके ससुर गृह को केवल पुत्री के शांत स्वभाव और शील सौजन्य का ही दहेज दिया था। इसी से सास की क्रोधाग्नि में प्रायः उसी की आहुति पड़ती। मझली शांता अपनी सजग बुद्धि का सहारा लेकर प्रायः तटस्थ ही रहती। एक ओर सास की हाँ में हाँ मिलाती, दूसरी ओर जेठानी देवरानी से भी मिली रहती। मीठी मीठी बातों की छुरी बगल में दबाए वो सुर फुर लगाती रहती कि लगता सबसे कामकाजी बहू वही है। पर वो तो हो हल्ला अधिक मचाती, काम बहुत कम ही करती थी। फिर भी सुभद्रा उससे मन ही मन दबती ही रहती थी।
अहिल्या हाथ मुंह धोकर आई और कपड़े पहनकर तैयार ही हुई थी कि बड़ी भाभी ने उसे चाय पीने को चौके में बुलवा भेजा। बड़े से लिपे पुते चौके में तीन तीन चूल्हों में आग भड़काए सुभद्रा एक वस्त्रा बनी एक नान सी पतीली में दाल घोंट रही थी। अहिल्या को देखकर पासी दाल पीसती अपनी प्रौढ़ा भाभी को संबोधित कर बोली, यही है हमारी कलकतिया लल्ला वाली भतीजी, कल शाम ही आए हैं ये लोग। बार बार इसे देखकर अभागी छोटी की ही याद आ रही है। क्या करूं, कलेजा उमड़ा आ रहा है। आँख का आंचल धर कर रोने में उसके पीन पयोधरों की यवनिका एकदम ही उठ गई। इसका उसे कोई क्षोभ नहीं था। वो तो काल्पनिक अश्रुजल पोंछती अपनी तापसी देवरानी का ही गुणगान बघाड़ती रही। क्या कहूँ बोज्जू, ऐसी लक्ष्मी थी इसकी माँ, पर भाग में सुख हो तब ना। गिरह में तो शनिचर देवता विराजमान थे, कहाँ से राज भोगती? जिसे भोगना था वो भोग रही है। किले ने किले ने, क्यों नहीं क्यों नहीं, कहती अपनी विराट नथ हिलाती उसकी भाभी उड़द पीसना स्थगित कर बड़े मनोयोग से उसकी बातें सुनने लगी। सुभद्रा ने आंचल के कोर से देख लिया कि भाभी ने तब से ढाई दाना भी उड़द का नहीं पीसा था। इसी से प्रसंग बदल कर उसने पैतरा बदल लिया। पीसो हो बोजियू, चटपट चार बड़े उतारूं तब इन स्कूलियों की पलटन को जिमाऊं। बोज्जू को ननद की अनर्गल कमेंट्री में बड़ा ही रस आ रहा था। अहिल्या अनमनी सी बड़ी भाभी के साथ चुहारे कतरवा रही थी। ना चाहने पर भी ताई की फुसफुसाहट उसे कानों में विष घोल रही थी। हाँ तो बंगालिन साली ने लल्ला पर जादू कर दिया। कुछ दिनों तक सुना बकरा बनाकर छोड़ दिया था। हाय राम सच? बोजियो ने सिलबट्टे को एकदम ही खिसका दिया और उकड़ू होकर और निकट खिसकाई। और नहीं क्या झूठ, खुद तुम्हारे नंदोई कलकत्ता जाकर देखाए थे। मार मैं मैं करके सूने बगीचे में घूम रहे थे। पर कुछ भी कहो बोचियू, गलती तो नंदी की भी थी। धरती साली के दो लात। किले ने किले ने। ननद की कठोर दृष्टि को दूर खिसकाए सिल पर निबद्ध देख बोज्जू ने बट्टा हाथ में लेकर धीर मंथर गति से उड़द पीसने का क्रम पुनः चालू कर दिया। और फिर भी बोज्जू, नंदी यहाँ आती तो हम सर आंखों पर धरते, पर गई अपने मायके, मती जो मारी गई थी। वहां नहनिया भाभी ने दो ही दिन में रूप दिखा दिया, फिर किस मुंह से यहाँ आती। अब जोगन बनी बनी फिर रही है। सुना मायापुरी के आश्रम में है। भुवन के बाबू ने तो चिट्ठी भी डाली थी, पर आए तब ना। मनी मन बुज्जू जानती थी कि कर्कशा ननद के शासन में बेचारी नंदी आती भी तो किस दुस्साहस से। एकाएक नौ का घंटा बजा और दुस्साहसी घंटे को एक भद्दी गाली निकाल कर सुभद्रा ने अपने छोटे नौकर भोनिया को आवाज़ लगाई, अरे ओ भोनिया छोकरे, बुला स्कूलियों को, उन्हें खिलाऊं, तब कहीं जाकर दूसरी पलटन जीमेगी। घुटनों तक एक धारीदार कच्छा पहने बारह तेरह वर्ष का भोनिया मालकिन की पुरुष हाँक की उपेक्षा कर ठाठ से बीड़ी पीता रहा। ऊंचे कच्छे से निकली उसकी अशोक स्तंभ सी लौह टांगे अंगद के पांव की तरह जमी ही रहीं। खिड़की से झांक कर सुभद्रा ने देखा और चीख कर बोली, अबे ओ छोरे, आता है या मारू चिमटा?
रुक, आने दे बाबूजी को, आज ही तेरा हिसाब किताब चुकता करती हूँ। भौनिया ने मुस्कुराकर बीड़ी को पत्थर से घिसकर बुझाया और कान में खोसा। उसके ऐसे कितने ही हिसाब किताब हो चुके थे। दिन रात की मालकिन की धौंस ने उसे हद दर्जे का ढीठ बना दिया था। एक अंगड़ाई लेकर वो स्कूलियों के लिए थालियां लगाने लगा। हंस रहा है छोकरा, मार दांत के पीछे कर दूंगी, जा बुला स्कूलियों को। सुभद्रा ने ऐसे स्वर में कहा जैसे वो स्कूलियों को खाने के लिए नहीं, फांसी के तख्ते पर चढ़वाने के लिए बुला रही थी। थोड़ी देर में चार किशोर बालकों को लेकर भौनिया ऐसे झूमता चला आ रहा था जैसे बेड़ी डाले कैदियों को लिए जेलर चला आ रहा हो। एक साथ ही कांसे की थालियों में बहुत सारा भात परस, पानी सी पतली दाल डालकर सुभद्रा आचमन कर चौके से बाहर कूद आई। अहिल्या का जी भर आया। कैसे प्यारे लड़के थे और कैसे खाना परस कर डाल दिया ताई ने। ऐसी भूसे सी सानी तो उसके घर के ढोरों को भी नहीं दी जाती थी। कर्नल की ऑस्ट्रेलियन गाय को दुहने एक सिल्कन बुशर्टधारी ठाटदार ग्वाला आया करता था। चारों सिर झुकाए चुपचाप उल्टे सीधे कौर डालकर उठ गए। ना उनसे कुछ लेने का आग्रह किया गया, ना बेचारों ने मुंह खोलकर कुछ मांगने की ही धृष्टता की। उनके जाते ही सुभद्रा पिसे उड़द की थाली लेकर चौके में धम्म से कूदी। उसकी विराट देह के बाहर से कच्ची मिट्टी लिपि धरणी कांप गई और चूल्हे अंगीठियों पर चढ़े विभिन्न पतीलों के ढकने खनखना उठे। ओ बाप रे! दुष्ट भौनिया छौंक सी लगाकर फिर बाहर भाग गया। बड़ी भाभी ने सिर झुकाकर हंसी रोक ली। सुभद्रा के कानों तक शायद भौनिया का रिमार्क नहीं पहुंच पाया था, इसी से वो अपनी चौड़ी हथेली पर पानी लगा पिसे उड़द फैलाती पेशेवर अंदाज से बड़े बना बना कर कढ़ाई में छोड़ती जा रही थी। हींग, कच्चे उड़द और पकते बड़ों की सोंधी खुशबू पूरे चौके में फैल गई। भौनिया आ, अटाली में पानी थाली धर और बाबू साहब लोगों को बुला ला। सुभद्रा ने हाँक लगाई, पर प्रायः ऐसे ऐतिहासिक क्षणों में भौनिया अपनी सजग बुद्धि का सहारा ले लोटा थाम कर दिशा जंगल चल दिया करता था। आज भी वो किसी जादुई बौने की तरह अदृश्य हो गया। रमा ने अहिल्या के साथ पटले बिछाकर पानी धर दिया। मिट्टी की बनी चौकोर कक्ष सी अटालियों की लक्ष्मण रेखा में घिरकर ही गृह के पुरुष जीमते थे। किसी ने छू भी दिया तो उन्हें भूखे ही बाहर निकल जाना होता था। अहिल्या को मन ही मन अपने परिवर्तन पर आश्चर्य हो रहा था। अपने घर में उसने कभी सुराही से पानी निकाल कर भी नहीं पिया था और आज वो कठपुतली सी भाभी के पीछे पीछे घूमती काम करवा रही थी। ओ छोटी बहू कहाँ गई, जरा अपना बनाया टमाटर का सास तो निकालना। हमारे कलकतिया लल्ला जी अंग्रेज आदमी ठहरे, विलायती अचार ही पसंद करे हैं, सुभद्रा ने कहा। और ना जाने किस नेपथ्य से भौनिया की व्यंग्यपूर्ण चिढ़ाने की सी आवाज़ आई, के हो धुराणी जीव, क्या टमाटर की भी सास होती है? और ससुर?
अहिल्या को हंसी आ गई। आज छोकरे तेरे ससुर को भी इस भट्टी में झोंकूं, साला कैसा गायब हो गया था ठीक काम के वक्त। बीच रास्ते में कमर पे हाथ धरे हंसे क्या है, क्या फोटो उतारूं तेरा? जा बुला ला साहब लोगों को। अब के मायके गई तो वहीं का कोई कशपुरिया छोकरा लाऊंगी। इन पहाड़िया नौकरों ने तो मेरा दिमाग खाली कर दिया हैगा। झल्ला कर सुभद्रा ने घी गलाने धरा और जीमने वालों की प्रतीक्षा करने लगी। तुहिना एक छोटी शीशी में टमाटर का सॉस ले आई थी। आते ही उसने कभी नमक और कभी रायता लगाकर ऐसी फुर्ती दिखा दी जैसे अब तक वही मोर्चे पर डटी थी। भौनिया मस्त हाथी की चाल से सबको लेकर लौटा और सुभद्रा ने छोटा सा घूंघट खींच लिया। वाह लल्ला, आज तो तुम लाग लगा ही आए। अहिल्या ने आश्चर्य से देखा, सचमुच ही कर्नल नंगे बदन पर एक चिट्टी धोती पहने मुस्कुराता पटले पर जम गया। हाय पापा! दोनों हाथों से चेहरा ढांक कर अहिल्या हंस उठी। कर्नल के साथ ताऊजी, उनके दोनों अफसर बेटे शिखा सूत्र संभाले चौके में बैठ गए। उनके साथ ही एक और सुदर्शन लंबा चौड़ा व्यक्ति सबसे कोने की अटाली में बैठ गया। पहले अहिल्या उसे ठीक से देख नहीं पाई, पर अचानक आंखें चार होते ही उसके दोनों गाल लाल हो उठे। यही था वो जो उसे रजाई खींचकर बुरी तरह झकझोर गया था। वो भी सक पकाकर सहम सा गया। उधर सुभद्रा अपने स्वादिष्ट व्यंजनों का बखान करती अपने ही मुख मियाँ मिट्ठू बन रही थी। ये अचार हमारी छोटी बहू ने बनाया है लल्ला, फ्रूट का कोरस पास किया हैगा इसने। बड़ी बहू को शायद भौनिया का सास प्रसंग स्मरण हो आया। वो सिर झुकाकर आंखों से धुएं के आंसू पोंछने का उपक्रम करने लगी। अहिल्या भी किसी तरह वहां से बचकर भाग निकलने के लिए छटपटा रही थी, पर स्वभाव से ही धृष्ट अभया अहिल्या को न जाने किस लाज ने छुई मुई बनाकर धर दिया था। घुटनों में ठुड्डी रखकर वो कटे छुआरों को फिर से निरर्थक ही करने लगी। अरे रज्जू, सकोरे कुल्हड़ आ गए या नहीं? जनवासे में चार पलंगे भी तो कम थी, सुभद्रा ने पूछा। नहीं बुआ, पलंगे तो अभी नहीं आई। सर्किट हाउस से अच्छी पलंगे मंगवाई हैं, कुल्हड़ सकोरे उठवाकर गोदाम में धर दिए हैं। अरे कौन सा कद्दू में तीर मार दिया तैने? पलंग रखवाने को तो मैं कल से झीक रही हूँ। सब हो जाएगा बुआ, क्यों परेशान होती हो? रज्जू ने हंसकर कहा। उस हंसी में बसंती के स्वर की मिठास थी। खाना खाकर पुरुषों की पंगत उठी तो सुभद्रा ने बहू बेटियों को बुलाया। अहिल्या को बड़ी जोर की भूख लगाई थी, पर सुभद्रा की कठोर मुद्रा से सहम कर वो अधपेट खाकर ही उठ गई। बसंती का खाना सजाकर तुहिना ले जा रही थी। एकाएक सुभद्रा को एक ही दो दिन में पराई होने वाली बिटिया का स्मरण हो आया। ले जा बेटी, कमरे में ही थाली उठा ले जा, एक दो दिन की और है छोरी, फिर तो पराई हो जाएगी। आंखें पोंछ कर उसने कहा।
तुम भी लगी हो लली, नथवाली भाभी ने रायता चाट कर कहा। गोकुल की बेटी मथुरा ब्याही, यह अल्मोड़ा और दो कदम पर नैनीताल आती जाती रहेगी, क्यों जी छोटा करती हो? अच्छी तरह खा लो लली, कल तो तुम्हें निर्जल व्रत धर कर ही कन्यादान करना होगा। उनकी बातों के बीच ही अहिल्या उठकर भीतर चली गई। बसंती ने सामान्य शाही भोजन कर थाली खिसका दी थी और एक परदाने कुर्ते में बटन टाँक रही थी। अरे तुमने तो खाया ही नहीं बसंती। अहिल्या ने आश्चर्य से थाली की ओर देखकर कहा, कितना बढ़िया खाना था। सच कह रही हो अहिल्या, मुझे तो बड़ी चिंता हो रही थी कि पता नहीं हमारे धुएं भरे चौके में तुमसे खाया भी गया होगा या नहीं। लपटन साहब कुर्ता और सूटर मांग रहे हैं, भौनिया अपनी चौरस कमर पर दोनों बेलन से हाथ टिकाए खड़े होकर बोला। अरे रुक जा, बाप रे बाप, ये लपटन साहब भी बड़े हुक्म चलाते हैं। कुर्ते के बटन ना हो गए तूफान हो गया, रोज एक कमीज टाँकने को दे जाते हैं। लगता है चीनी दुश्मनों ने इन्हीं के बटनों पर कस कस कर चांदमारी की है। ले ये रहा कुर्ता और ये है स्वेटर। कट से बटन का तागा दांत से तोड़कर बसंती ने भौनिया को थमाया और फिर स्वेटर थमा कर अहिल्या की ओर मुस्कुरा कर बोली, उन्हें क्या पता कि उनका स्वेटर हमारे किस काम आया। अहिल्या जैसे कुछ कहने को हुई और फिर उसका चेहरा लाल पड़ गया। कुछ भी नहीं कह पाई बेचारी। बसंती कहे जा रही थी, मेरे मझले मामा जी के लड़के हैं, नेफा में पोस्टेड हैं आजकल। एक तो इन्फेंट्री में है, दिन रात मामा जी परेशान रहते हैं, बड़ी मुश्किल से सात दिन की छुट्टी मिल पाई है। मामी इन्हें तीन दिन का छोड़कर मरी थी, नानी जी ने ही पाला था, अब अस्सी बरस की हैं, ननिहाल के गांव में ही रहती हैं, उन्हीं से मिलकर चले जाएंगे। अहिल्या चुपचाप सुन रही थी। बसंती फिर से कहने लगी, पिछले साल इनकी शादी तुहिना भाभी की बहन राजेश्वरी से लगभग पक्की ही हो गई थी, फिर न जाने क्या हुआ कि ये हजरत ऐन मौके पर ही ऐंठ गए। वो तो इनके ही बुआ के लड़के दीनू ने बात रख ली, उन्हीं से राजेश्वरी की शादी हो गई। तुहिना भाभी तो कहती हैं उन्होंने कोई ईसाई एयर होस्टेस धर ली है, राम जाने, पर इतना मैं जानती हूँ कि नानी जी के रहते रज्जू दद्दा कभी किसी ईसाई विसाई के चक्कर में नहीं पड़ेगा। तुहिना भाभी की बहन इतनी सुंदर हैं, मेम सी गोरी, फिर नैनीताल से सीनियर कैम्ब्रिज भी पास किया था, पर न जाने क्यों इन्हें कोई पसंद ही नहीं आती। नानी जी बस इनके ब्याह की रट लगाए हैं, पर सुने तब तो। वैसे आजकल फिर इनकी बात एक जगह चल रही है। लड़की सुना है बड़ी सुंदर है, आज अम्मा ने पाँच बजे उन लोगों को चाय पर बुलाया है। अगर राजू दद्दा ने पसंद कर ली तो अम्मा आज ही टीका चढ़ा देंगी, तभी तो इतना इतरा रहे हैं हजरत। अहिल्या को भी न जाने क्यों उस अपरिचित लपटन साहब की प्रस्तावित सगाई में रस सा आने लगा। वो बड़ी उत्सुकता से पाँच बजे की प्रतीक्षा करने लगी। पापा के सूटकेस से वो अपने कपड़े और श्रृंगार प्रसाधन का सामान निकाल लाई थी। वसंती के दामी उपहार को देखकर सुभद्रा का वात्सल्य उमड़ पड़ा। आहा, आखिर कुछ कहो, पसंद हमारी अहिल्या बेटी की बहुत ऊंची, कैसी बढ़िया साड़ी है और गहने भी कितने सुंदर हैं। आ तो बेटी जरा मेरे साथ, शाम को कुछ औरतों को चाय पर बुलाया है, बीच के कमरे में ही मेरे साथ जरा चाय वाय का सामान लगा दे।
अहिल्या उठकर ताई के पीछे जाने लगी। बरामदे में बसंती के राजू दद्दा वही स्वेटर चढ़ाए ऐठे चले जा रहे थे। इस बार अहिल्या ने निर्भीक दृष्टि उठाई, किंतु स्वेटर पर आंखें गड़ते ही वो जमीन में गड़सी गई। इसी स्वेटर को रात भर पहने थी और आज उसी स्वेटर को एक अपरिचित पुरुष की छाती पर लगा देख उसका संकुचित हो उठना स्वाभाविक ही था। रज्जू कतरा कर निकल गया और वो ताई का हाथ बटाने में जुट गई। समय से कुछ पूर्व ही निमंत्रित महिलाएं आ धमकी। भारी भारी कांजीवरम साड़ियों में पीले तप्त कांचन से रंगों वाली रौबदार तीन महिलाएं थीं और उनके साथ लज्जा से गड़ी जाती एक पंद्रह सोलह वर्ष की बड़ी बड़ी आंखों वाली भरे भरे शरीर की किशोरी थी। मोटी सी गोरी महिला उसकी ताई थी। छोटे से कद की दुबली सी कुछ रुग्ण कलेवर की सी महिला कन्या की माँ थी और तीसरे बूटे से कद की रंगीली महिला उसकी चाची थी, जो निसंदेह उस विचित्र दल का नेतृत्व कर रही थी। आओ जी बैठो, अहो भाग्य की आज हमारी बिसली दीदी को बहन की याद तो आई। सुभद्रा ने गाँव तकिया कन्या की चाची की पीठ की ओर बढ़ा दिया। बिसली दीदी सुभद्रा के बाल्यकाल की सखी थी। उसी ने पत्र में अपनी सुंदरी भतीजे का उल्लेख कर रज्जू से रिश्ते की प्रार्थना की थी। सुभद्रा की निर्लज दृष्टि बेचारी सिर झुकाए बैठी कन्या की परत खोल खोल कर धर रही थी। वाह, लड़की तो बड़ी सुंदर है, कहाँ तक पढ़ी है हो बिसली दीदी? रज्जू तो हमारा गऊ है गऊ, उसे तो पढ़ने लिखने से भी मतलब नहीं, पर क्या कहूँ दीदी, आजकल तो हमारे पहाड़ के छोकरों के भी पर लग गए हैं। हाँ हाँ बहन, सुना अपने देहरादून के सोम शास्त्री का लड़का तो ब्याह से पहले ही दशहरे की छुट्टियों में ससुराल भी हो आया। भावी बहू को लेकर नैनीताल की सड़कों पर घूमते खुद हमारे उनने देखा, अब कहो। बिसली दीदी को ऐसी बातों के प्रचार में विशेष दक्षता थी। किसकी लड़की किस पंजाबी के साथ भाग गई, कौन लड़का किस वर्जित कुल गोत्र की लड़की के चक्कर में पड़ा है, ऐसी असंख्य घटनाओं की लिस्ट उनके पास सर्वदा तैयार रहती। इसी साल इंटर का इम्तहान दिया था हमारी लल्ली ने, पर अंग्रेजी में रह गई। पढ़ने में नहीं तो सदा अव्वल आती रही, पर बहन अंग्रेजी पर्चा ही सुना जब्बर था आपके, करती भी क्या। और फिर हजार कहो, क्या करेगी डिग्री का, लड़की चाहे एमए पास हो या बीटी, फूकना तो चूल्हा ही पड़ता है, और उस कला में हमारी कंचन एक्सपर्ट है। गर्व से चाची ने कंचन की ओर देखा। उस बेचारी पर अहिल्या को मनी मन दया आ रही थी। सचमुच ही लड़की सुंदरी थी। ऐसा लुभावना चेहरा था जिसे एक बार देखकर सहज ही में आंखें नहीं फेरी जाती। अहिल्या ने चाय और नाश्ते का सामान सजाकर धरा तो बिसली दीदी ने उसी के सम्मुख उसका परिचय पूछ दिया। हमारे कलकतिया वाले लल्ला जी की बिटिया है, जा तो बेटी बसंती को भी बुला ला। अहिल्या बसंती को बुलाने गई तो बसंती ने हंसकर पूछा, कैसी है देखा? ऐसी है कि बस अब के तेरे रज्जू दद्दा ने ना ही की तो कहना पड़ेगा कि हद दर्जे के चुगन हैं।
कहते ही उसकी दृष्टि अंधेरे कोने की अलमारी से क्रॉकरी निकालते रज्जू दद्दा पर पड़ी, जिसे वो बाहर के उजाले से आने के कारण देख नहीं पाई थी। बसंती जोर से हंसकर बोली, सुना रज्जू दा, तुम्हें अब सोच समझ कर ही उत्तर देना होगा। बेचारी अहिल्या शर्मा कर भाग गई। वो क्यों शर्माई और क्यों पागलों की तरह भाग आई, वो स्वयं ही नहीं समझ सकी। चाय पीते समय रज्जू को बुलाने की व्यवस्था बसंती को सौंप कर सुभद्रा निश्चिंत बैठी थी। थोड़ी देर में बसंती उठकर गई और फिर माँ के कान में कुछ फुसफुसा कर कह सिर नीचा कर हंसने लगी। मैं तो जानती थी वो तो लड़कियों से भी ज़्यादा शर्मावे है, कभी नहीं आएगा। मैंने कहा था इससे कि जा बुला ला, बिस्ली दीदी के पैर छू जाएगा, पर सुन जनवासे का इंतजाम देखने चल दिया। खैर कोई बात नहीं बहन, ऐसे हीरे के टुकड़े को भी पसंद नहीं किया तो कहूँगी छोकरे का दुर्भाग्य था और क्या। आ जाए तो मैं बात कर लूँगी। बड़े स्नेह से उनके दल को विदा कर सुभद्रा लड़की की ही रूप चर्चा में डूब गई। आहा, कैसा सोने सा रंग है और नज़र कैसी नीची। मेरे एक बेटा और होता तो मैं आंखें मूंद कर ले आती। एक हमारे ये रज्जू हैं, ठीक वक्त पर चल दिए। आजकल के लड़के तो सुंदरी लड़की को देखने के लिए छत मीनारों पर चढ़े रहते हैं और ये छोरा न जाने क्यों मरी छोरियों की भीड़ को देखते ही दुम दबा के भाग जावे है। एक मत से सबने कंचन लता के सौंदर्य का समर्थन किया। बसंती तो अम्मा के पीछे पड़ गई कि वो बिना रज्जूदा से पूछे ही टीका चढ़ा दे। हाँ जी और क्या, दूध का जला छाछ भी फूक फूक के पीवे है। एक बार तो हाथ लग गए। राजेश्री जैसी लड़की को जब इसने पसंद नहीं किया, वो तो दीनू ने लाश धर ली, नहीं तो समधियाने में मैं क्या मुंह लेकर जाती। और हुआ भी ऐसा कि जनवासे से रज्जू लौटा और सब उसके पीछे पड़ गए, जैसे भी हो उसे हाँ करनी ही होगी। जो पहले पहले मरी नाक भौं चढ़ावे हैं उन्हें फिर मिले हैगी कल्लो परी। हाँ मैं कह रही हूँ रे रजुआ, ऐसी लड़की भाग से मिले है। पर अपने गंभीर चेहरे को और भी गंभीर बनाए रज्जूदा चुप ही बैठे रहे। और क्या छोटी बहू ठीक ही कह रही है कि तूने जरूर कोई ईसाई ही छांट कर धरी होगी। ना जाने अम्मा के कर्म में मरने तक क्या क्या दुख भोगना बदा हैगा। वो रोने लगी। छोटी भाभी जीभ काट कर पर्दे के पीछे छिप गई। हाय राम, क्या कह दिया अम्मा जी ने। पर बुआ की सिसकियां, बसंती का अनुरोध सब व्यर्थ ही गया। बुआ, मैं आपसे हजार बार कह चुका हूँ कि मुझे शादी के चक्कर में नहीं पड़ना है। सात दिन बाद मुझे सिर पर कफनी बांध कर मौत की घाटी में कूदना है। ऐसे समय में भला शादी ब्याह की किसे सूझ रही है। मेरा एक साथी था बुआ, सदा का स्वल्प भाषी। रज्जू एकाएक वाचाल हो उठा। मेजर राव आठ महीने पहले शादी कर आया था। चीनियों की बर्बर गोलियों ने उसकी देह को छलनी बना दिया। फिर भी वो मोर्चे पर डटा रहा और चीनियों को रुई की तरह धुनता रहा। मैं ही उसकी लाश को ढूंढ कर लाया था बुआ। यहाँ आने से पहले उसकी अट्ठारह वर्ष की विधवा से मिलने गया था। क्या तुम चाहती हो एक ऐसी अट्ठारह वर्ष की विधवा का तोहफा तुम्हारे लिए भी छोड़ जाऊं?
कमरा स्तब्ध हो उठा। विवाह की चहल पहल के बीच सहसा नेफा की रणभूमि की नीरवता छा गई। बुआ ने फिर कुछ नहीं कहा। अकेली अहिल्या ज़मीन खुरसती रही। जब उसने आँखें उठाई तो रज्जू बाहर चला गया था। उसी दिन सुभद्रा ने हृदय पर पत्थर रखकर अपनी बाल्य सखी के यहाँ पत्र लेकर अपने पुत्र को भेजा। रज्जू युद्ध तक विवाह न करने का संकल्प लिए बैठा है। ऐसी सोने की लक्ष्मी उसके गृह में उजाला नहीं कर सकी, ये उसी का दुर्भाग्य नहीं तो और क्या है। आभूषणों के उपहार और दामी साड़ी देने के बाद अहिल्या पर ताई की कृपा दृष्टि बढ़ती गई थी। बेटी जरा तू लाल कपड़े पर रुई से स्वागतम तो लिख देना। बंगाल में तो तूने ऐसी सजावट तस्वीरें निकालना खूब सीखा होगा। अकेला रज्जू ही तो सब काम में जुटा है और छोकरों को तो मरी छोकरियों को देखने से ही फुर्सत नहीं है। जहाँ शादी ब्याह के अवसर पर कितनी ही सुंदरियों कुमारिकों का दल तरुण दलों पर दाएं बाएं बिजलियां गिरा रहा था और जानबूझकर कभी छालियां कतरवाने, कभी भंडार गृह की चाबी मांगने, कभी जनवासे की असंख्य फरमाइशों का संदेश लिए कई जोड़े बाके लड़कियों की ही भीड़ में धसे जा रहे थे। वहीं पर रज्जू उस रंगीली भीड़ से कतराकर ही निकला जा रहा था। बसंती के विवाह में अहिल्या एक अनोखे आकर्षण का केंद्र बन गई थी। सीधी सादी साड़ी का सुल्टा पल्ला मारे, एक तरह की चोटी लटकाए दिन रात के शादी ब्याहों में दिखने वाली पहाड़ की परिचित कन्या कुमारियों की भीड़ में अहिल्या की परपाटी से बांधी गई साड़ी, दमकते हीरे के कर्णफूल, उस पर सर्वथा नवीन हेयर स्टाइल देखकर पहाड़ का तरुण रक्त हिलोरे लेने लगा। अहिल्या लाल टूल के वस्त्र पर स्वागतम के अक्षरों को रुई में उभार कर चिपका रही थी और उन पर गोंद लगा लगा कर राजू उसे थमाता जा रहा था। ताई के कहने पर जब वो स्वागतम बनाने आई तो रज्जू सब सामान लेकर बाहर ही बैठा था। इधर उधर भागते कई लड़के कागजी रंगीन झंडियों को सुतली पर साध कर बड़े यत्न से टाँक रहे थे। एक और लाउड स्पीकर पर घिसे पिटे रिकॉर्ड रिया रहे थे। अहिल्या को आती देख झंडी अभियान के दल में खलबली सी मच गई और एक साथ डिग्री कॉलेज के छात्रों का अशिष्ट स्वर अहिल्या और राजू के कानों में पड़ा। लड़के फुसफुसा कर ही बोल रहे थे, किंतु फुसफुसाहट तार सप्तक में ही चल रही थी। अरे डियर, गजब की हेयर स्टाइल है बालों की, चो साली एक अंग्रेजी फिल्म एक्ट्रेस है, सोफिया लॉरेन, वैसा ही चेहरा है यार, पहाड़ी नहीं हो सकती। दूसरी फुसफुसाहट अचानक लाउडस्पीकर के रुक जाने से और भी स्पष्ट हो उठी। अबे हट यार, सेंट परसेंट पहाड़ी है, ओवरसियर साहब की भतीजी है। सच सच यार, बाप कसम। आपकी नेशनैलिटी पर ही शायद बहस चल रही है। तुहिना का व्यंग्यपूर्ण स्वर सुनकर अहिल्या ने चौंक कर पीछे देखा और हंस पड़ी। क्या करूं छोटी भाभी, उन बेचारों का क्या दोष। शायद मुझे पहाड़ आने से पहले यहाँ के अदब कायदे जमकर ही सीखना उचित था।
हाँ, तुम्हें देखकर तो कोई भी पहाड़ी नहीं कहेगा। यहाँ कन्योचित शिष्टाचार को बहुत महत्व दिया जाता है ना। छुरी चुभाकर तुहिना फिर भीतर चली गई। रज्जू निःशब्द दोनों की बहस के बीच ही गोंद की शीशी लेकर चला गया था। अहिल्या की आंखों में अपमान के आंसू छलक आए, पर स्वागतम की पट्टी को संभाल कर उसने सूखने रख दिया और कागज की कतरनों को बटोर कर साफ करने लगी। आज ही नहीं, पिछले तीन चार दिनों से छोटी भाभी उसे कई बातें सुना चुकी थी, पर अहिल्या जिस ग्रह की अतिथि बनकर आई थी उसकी मर्यादा का उसे पूरा ध्यान था। तुहिना के ताजे अपमान की चोट को भी वो भुलाकर बसंती के पास चली गई। विवाह के आह्लादपूर्ण वातावरण से गृह का ओर छोर भीग उठा था। बाहर पत्थर के आंगन के ऊपर रंगीन शामियाना टांग दिया गया। नीचे बिछे दामी भारी गलीचों पर कई बच्चों का दल कलाबाजियां खा रहा था। वर के स्नान से अभिषेक की गई हल्दी से पूर्वांग संपन्न हो गया था। बड़ी सी पीतल की परात में दोनों घुटनों में मुंह छिपाए बसंती को लाल रोली के स्वास्तिक बने पटले पर बिठाकर तीनों भाभियां कुमाऊनी विचित्र अनिबद्ध स्वर लहरी के साथ हल्दी पोत रही थीं। बसंती का पीला चेहरा हल्दी के पीलेपन से रंग कर और भी पीला लग रहा था। वो बार बार भाभियों की ठिठोली के बीच डुबकी सी मारकर घुटनों में सिर छिपाए ले रही थी और बार बार भाभियां उसका चेहरा जबरदस्ती उठा उठाकर फिर हल्दी से रंगे जा रही थीं। शरीर पर एक गहना भी नहीं था, एकमात्र पीली धोती में वो रत्न सी चमक रही थी। कन्या के निराभरण रहने पर विवाह की बेला में आभूषणों से सहसा लज जाने पर उसका सौंदर्य द्विगुणित हो उठता है। ऐसी कुमाऊं की परंपरा है। सुभद्रा की विराट देह जामदानी बरेली के लहंगे और दोहरे बिछौड़े में अभी भी जंगी लग रही थी। उसके पीछे पीछे भागती, कभी नारियल लाती, कभी हल्दी कंकु का थाल लिए घूमती, उसकी तीनों बहुएं बड़ी बड़ी नथों को झुलाती तस्वीर सी लग रही थीं। अहिल्या स्वदेश की प्रत्येक परंपरा पर मन ही मन न्यौछावर हो रही थी। आज तक उसने बंगाल की सप्तपदी ही देखी थी। आज उसे विवाह का एक नया ही रूप देखने को मिल रहा था। जी में आ रहा था कि पापा मूवी कैमरा लाए होते तो सब तस्वीरें उतार कर धर लेती। ताऊ जी लाल रेशमी अधोवस्त्र के ऊपर रेशमी कुर्ता पहने, सिर पर साफा बांधे, कलंगी झुलाते इधर उधर भागे जा रहे थे। कन्या पक्ष का पुरोहित आंगन में गाँव तकिया लगाए किसी मुंहलगी वेश्या के से नखरे दिखा रहा था। कभी उसे कस्तूरी और मुलहटी डला पान चाहिए तो कभी काली मिर्च और सोंठ की चाय। बारात आने का समय हुआ तो स्त्रियां छज्जों पर बारात देखने चढ़ गईं। किशोरियों ने पहले ही जगह घेर रखी थी। कुछ अत्यंत आधुनिकाएं कुर्सी डालकर आंगन में ही जम गई थीं। अकेली अहिल्या ही घुटनों में सिर डाले सिसकती बसंती के पास बैठी रही। छोटा सा कमरा लोहे की सग्गड़ में धधकते गोबर के गोलों की आग से तप रहा था। कमरे की नीरवता के बीच कभी कभी बाहर का कोलाहल और लाउडस्पीकर के बजते गानों का स्वर तैरता आ जाता और फिर बसंती की सिसकियों का स्वर उन पर विजय पा लेता।
बैंड की झमक झम और पहाड़ी नगाड़े रणसिंगी के स्वर ने बारात के आने की सूचना दी। लाउडस्पीकर रुका ही था कि पहाड़ी स्त्रियों का लाउडस्पीकर बज उठा। जब ही महाराजा चौक में आए, चंदन चौकी पुराए हो, मथुरा के हो वासी, गज मोतियों हार बनाए हो, मथुरा के हो वासी। मथुरावासी रहस्यमय नौशे को देखने का लोभ अहिल्या को भी हो आया, पर सिसकती बसंती को उससे अकेली नहीं छोड़ा गया। खूंटी से निकालकर उसने शॉल को बसंती के कंधे पर डालकर लपेट दिया। छी, इतना मत रो बसंती, देख तो आंखें कैसी सूज गई हैं। बड़े प्यार से उसने बसंती की पीठ थपथपाई। सहानुभूति के स्पर्श से बसंती फिर कांप उठी। उस रुदन में बनावट नहीं थी। एक अज्ञात अपरिचित ग्रह में एक सर्वथा अनजान व्यक्ति की चादर से बंधकर कुमाऊं की कन्या पराई हो जाएगी। वो रुदन एक सरल भोली कुमाऊं की कन्या का रुदन था, जिसे बचपन से ही कुल की परंपरा और मर्यादा की कड़ी डोर से बांध कर रख दिया जाता है। खूंटे की गऊ की भांति उसे जहां बांधो वहीं वो बंध जाती है। झामे की चिड़िया की भांति वो खा पी कर मायके की देहरी से उड़ जाती है। उन नए परों की उड़ान में कैसा आनंद है, पर कैसी व्यथा। हो सकता है वो उड़ान मुद में स्वच्छंद उड़ान ही बने, और हो सकता है कि कोई निर्मम बधिक सा स्वामी उसे पिंजड़े के बंधन में डालकर छोड़ दे। कुमाऊं के विवाह में न कोर्टशिप के लिए स्थान है, न रोमांस की अनुमति। तीन चार दिन के स्वल्प परिचय ने ही बसंती को अहिल्या के इतने निकट ला दिया था कि कल वो उसे छोड़कर चली जाएगी। ये सोचते ही अहिल्या का जी न जाने कैसा हुआ जा रहा था। संस्कृत के मधुर श्लोकों के बीच शाखोच्चार का स्वर आया और थोड़ी देर में बड़ी भाभी भागती अहिल्या को बुलाने आ गई। अरे तुम यहाँ क्या कर रही हो, बारात नहीं देखोगी क्या? ऐसा सजीला दूल्हा है, हमारी बसंती लल्ली से भी गोरा, आओ चलो। उसे खींचकर वो बाहर ले गई। छज्जे पर स्त्रियों का दल चिड़ियों सा चहक रहा था। मूछे हैं? हट, मूछे कहाँ, छाया पड़ रही है नाक की। हाँ सच, नाक ही तो है, कितनी लंबी, पर कुछ कहो भाई, वर सुंदर है। खाक मिट्टी सुंदर है, टांगे देख कितनी पतली पतली हैं। हिश, चुप कर, बसंती की भाभी आ रही है। अहिल्या को खींचकर भाभी ने सबसे आगे कर दिया। सेहरा उठाए बसंती का बाका दूल्हा मुस्कुरा रहा था। कैसी अच्छी जोड़ी फबेगी, है ना? बड़ी भाभी उसे ठसकाए जा रही थी। पलकें तो देखो कैसी लंबी लंबी रेशमी है, लड़कियों जैसी। कई लड़कियां खिलखिलाती, फूल बिखेरती, चुहल करती, जूता छिपाने की योजना बना रही थीं। वर के पिता प्रसन्नचित्त पापा से हंस हंस कर बातें कर रहे थे। वर अब सेहरा संभाले पूजन गृह की ओर जा रहा था। छोटा सा पूजन गृह एकदम ही भर जाएगा सोचकर स्त्रियों का दल भीतर धंस गया और उसी धसी जाती भीड़ के साथ बहती अहिल्या भी भीतर पहुंच गई। एकाएक उसे कमरे में अकेली सिसकती बसंती का ध्यान आया और वो भीतर चली गई। बसंती थक कर दीवार पर पीठ टिकाए एक सींक से गोबर के गोले की राख को उकेर रही थी।
तेरे दूल्हे को देख आई बसंती, इतना सुंदर है कि, अरे ये क्या फिर तुम रोने लग गई? भाई वाह, लगता है आज तुमने हंसने हंसाने की कसम ही खा ली है। अच्छा लो भाई, अब तुम्हारे दूल्हे की बात ही नहीं छेड़ेंगे। चाय पियोगे बसंती? ले आऊं? सिर हिलाकर ही बसंती ने नाही कर दी। बाहर के हो हल्ले और पेट्रोमैक्स की रोशनी के उतार चढ़ाव से लग रहा था कि बाहर बारातियों के जलपान का आयोजन चल रहा था। कई लोग बिना बुलाए ही बारातियों की पंगत में जीमने बैठ गए थे। पहाड़ में ऐसे संतों को एक विशेष नाम लेकर पुकारा जाता है और वो नाम है भुरिया। हो ना हो, वो तीसरी पंगत में बैठे सब भुरिया ही हैं, जिमाने वाले व्यंग से कहे जा रहे थे। पर मान अपमान से परे वे दुर्लभ विभूतियाँ कचौड़ी, रायता और मीठी चटनी का आनंद लिए जा रही थी। मिठाई का भंडार बसंती के कमरे में ही था। इसी से खाना निपटते ही मिठाई लेने रज्जू आया और बसंती को देखकर हंसकर कहने लगा, बाप रे वसुली, तेरे ससुराल वालों की पंगत तो लगता है रात भर जीमेगी। इतनी देर में तो दस बारातें जीम लेती। ला निकाल तो बड़ी चांदी की ट्रे तेरे दूल्हे और ससुर जेठ के लिए। बुआ हमारी क्या कम डिप्लोमेट हैं? बसंती की भीगी पलकें भी रज्जू के परिहास से क्षण भर को चमक उठी। उसने अलमारी से ट्रे निकाली। पान के आकार से सजाए गए मिष्ठान की चांदी की वर्क कहीं कहीं उखड़ गई थी। एकाएक अहिल्या को याद आया कि ताई ने ट्रे नीचे भेजने से पूर्व उसमें ताजी वर्क लगाकर केवड़ा छिड़कने का आदेश दिया था। अरे रुकिए, इसमें नया वर्क लगाकर केवड़ा भी छिड़कना है, उसने लजा कर कहा और दोनों चीज़ें निकाल कर ले आई। वो वर्क लगा रही थी और राजू केवड़ा छिड़कता जा रहा था। बाप रे, इनके तो ठाठ हैं और बेचारे दूसरे रेट की मिठाई खाने वालों के दांतों पर मुझे दया आ रही है। क्यों? अहिल्या चुप थी पर बसंती ने पूछ दिया। अरे क्यों क्या, बालूशाहियाँ ऐसी हैं कि जी में आ रहा है कि अब के अपनी रेजिमेंट के मोर्टार तोपों के गोलों के लिए लेता जाऊं। चीनी की चाशनी में हमारे हलवाई ने लगता है कि कंक्रीट घोल कर धर दी है। अहिल्या हंसने लगी और बसंती ने सिर झुका लिया। एक पान चख लेना ठीक है, क्या पता मीठा वीठा कम हो। एक दो बीड़े मुंह में भरकर उसने दो बीड़े अहिल्या और बसंती की ओर बढ़ाए। खाएंगी? भाई मानना पड़ेगा इस स्पेशल मिठाई की मिठास को। बसंती और अहिल्या ने बीड़े नहीं लिए तो स्वयं ही मुंह में भरकर ट्रे लेकर चला गया। उसके क्षणिक हास परिहास से कमरा उजला सा हो गया था। उसके जाते ही फिर मनहूसी में डूब गया। सदा के संयमी रज्जू को अहिल्या ने पहली बार इतना वाचाल देखा था। खाना निपटा कर सुभद्रा एक बड़े थाल में पूड़ी, कचौड़ियाँ, सब्जी परस कर ले आई। देख बेटी, उसका गला सचमुच ही भर आया था। तू भी खा ले और वसली को भी अच्छी तरह खिला दे। थोड़ी देर में कन्यादान का लगन है, फिर तो ये कल भी ठीक से नहीं खा पाएगी। आंखें पोंछती वो थाल रखकर चली गई, बड़े कष्ट से। एक प्रकार से बसंती के मुंह में कौर ठूंस ठास कर ही अहिल्या उसे थोड़ा बहुत खिला पाई। उससे भी ठीक से नहीं खाया गया। हर कौर बसंती की सिसकियों के साथ गले में अटका जा रहा था।
थाल खिसकाकर वो बैठी ही थी कि राजू फिर आ गया। ओह गॉड! थाली में ढेर सारी कचौड़ियाँ देखकर वो बोला और खिसकाकर गोद में धरकर बड़े बड़े गस्से मारने लगा। हाय राम, झूठी हैं, बसंती ने हंसकर कहा, पर वो खाते खाते ही बोला, अरे तेरी ही तो झूठी है, बहन का झूठा थोड़ी ना होता है, यहाँ बरातियों को खिलाते खिलाते भुरकस बन गया। वाह, क्या खस्ता कचौड़ियाँ हैं। अब समझ में आया कि बरातियों की भूख का राज क्या था। वो चटकारे ले थाली साफ कर उठने लगा तो बसंती ने हंसकर कहा, वाह खूब रज्जू दा, मेरी ही नहीं अहिल्या की जूठन भी साफ कर गए। क्षण भर को रज्जू का चेहरा अजीब सा हो गया और फिर वो तेजी से झेप मिटाने तीर सा निकल गया। थोड़ी देर में शंख घंट निनाद के साथ आकर तीनों भाभियां बसंती को सास के आंचल के तले ढांक कर कन्यादान के लिए ले गईं। पीछे पीछे अहिल्या भी चली गई और उस बड़े से कमरे की भीड़ की घुटन से सहम कर रह गई। एक और कन्या पक्ष की भीड़ थी, बच्चों की चेंचें पेंपें, स्त्रियों का कलरव, और दूसरी ओर वर पक्ष के सयाने तरुण सजीले वर को घेर कर बैठे थे। अपनी रेशमी साड़ी के पल्ले को संभालती अहिल्या बसंती के पास ही बैठ गई और उसे लगा जैसे वर पक्ष की पूरी भीड़ की कई जोड़ी आंखें उसके चेहरे पर अंगारे सी दब दब कर दहकने लगी। कोई उसे देखकर फुसफुसा रहा था, कोई मुस्कुरा रहा था और कोई निर्लज्ज दृष्टि से उसे घूरे ही जा रहा था, जैसे वो हलवाई की दुकान पर सजी मिष्टान की थाली हो। एकाएक परात बीच में रखकर मंत्रोच्चार के गांधीर्य से दोनों पक्ष के पुरोहितों ने हंसी मजाक का हल्का वातावरण बदल दिया। कुश की कांपती डाली के साथ कांपती बसंती का हाथ जमाता को थमाकर कन्यादान संपन्न हुआ और कन्या के माता पिता को बधाइयों से लाद दिया गया। गठरी सी बंद बसंती को माँ ने पिछोड़े के तले ढांप धूप कर पराई बना दिया और फिर स्वयं उस सूने रिक्त आंचल को आंखों पर धरकर रोने लगी। बसंती को उठाकर दूल्हे के पार्श्व में बिठा दिया गया तो अहिल्या को सहसा उसके स्थान की रिक्तता का आभास हुआ। विवाह की विभिन्न रस्में पूरी कर दूसरे दिन बसंती विदा हुई तो पूरा घर भाएं भाएं कर उठा। बसंती की विदा ने पहले दिन की रौनक को न जाने धो पोंछ कर कहाँ बहा दिया। उठा उठा कर दरी गलीचे हंडे बासन लौटाए जा रहे थे और गृह की बहु बेटियां इधर उधर कटी लाश सी बिछी पड़ी रात की थकान और नींद पूरी कर रही थीं। दूसरे ही दिन बहुत से अतिथि विदा हो गए थे। संध्या को तीनों भाभियां मनहूसी दूर करने पिक्चर चली गईं। बड़ी और मझली ने आकर अहिल्या से भी चलने को आग्रह किया, पर वो टाल कर बसंती के कमरे में ही पड़ी रही। एकाएक कलकत्ता लौट जाने को वो व्याकुल हो उठी। जिस नए समाज में आकर वो एकाएक उल्लसित हो उठी थी, अचानक आज उसी के विषाद के घेरे ने उसे घेर लिया। ठीक ही तो कहा था पापा ने, अल्मोड़े का नशा विजया के मद की ही तरह क्षणिक होता है।
सुंदर गिर श्रृंग का वैभव और चीड़ अय्यार के भव्य वृक्षों की पंक्ति के सहारे ही तो दिन नहीं काटे जाते। कितना डल लगने लगा था पहाड़, पर कल बसंती आ जाएगी और उससे मिलकर वो पापा से लौट कर चलने की जिद करेगी। शेष अगले भाग में।